मंगलवार के दिन हनुमान जी की विशेष पूजा आराधना करने का विधान है और इस दिन अगर लौंग का प्रयोग किया जाए तो जीवन के सारे कष्ट मिट जाते हैं। लौंग जिसका प्रयोग तांत्रिक क्रियाओं में भी होता है, पूजा पाठ में भी होता है और घर के तमाम मसाले में भी प्रयोग होता है। वैसे आज के दिन एक खास प्रयोग करना है आपको, आइए जानते हैं विस्तार से। हनुमान जी राम जी के भक्त हैं और बिना राम जी को प्रणाम किए आप सिर्फ हनुमान जी की आराधना आप चाहेंगे करके आपको उनकी कृपा मिल जाए तो ये असंभव है। जब भी आप हनुमान जी की पूजा करें, उनको याद करें तो पहले जय श्री राम का जयकारा लगाएँ या फिर राम जी को प्रणाम करें और फिर हनुमान जी की आराधना करें तो हनुमान जी जल्दी प्रसन्न होते हैं। कभी-कभी हमसे ये भूल हो जाती है, लेकिन आगे से मत कीजिएगा, तभी आप पर कृपा बरसेगी। तो इस बार मंगलवार के दिन विशेष संयोग भी बन रहा है, सिद्धि नामक योग बना हुआ है और ऐसे में आज के दिन जो भी कार्य करेंगे उसकी सिद्धियाँ यानी वो सिद्ध हो जाएगा, उसके फल आपको हाथों हाथ मिलेंगे। देखिए, इस दिन लौंग का छोटा सा प्रयोग किया जाता है। कैसे करेंगे? सबसे पहली बात तो आप शाम के वक्त पीपल के नीचे एक सरसों के तेल के दीपक में दो चार दाने काली उड़द या काला तिल के डाल के जलाइए। इसके बाद ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करें और फिर हनुमान जी के मंदिर में जाएं। यानी पहले पीपल के नीचे जलाना है, फिर हनुमान जी के मंदिर में जाना है। और हनुमान जी के मंदिर में जब जाइएगा तो सरसों के तेल का ही दीपक ले जाइएगा और इसमें दो लौंग डालकर हनुमान जी की विधिवत आरती करें। फिर आप अपने जीवन की परेशानियां उनसे कहें, आपके जीवन की समस्त परेशानी दूर हो जाएगी। अगर आपके घर के आसपास पीपल का पेड़ नहीं है, आप नहीं जा पा रहे हैं, तब कोई बात नहीं, पास के किसी भी मंदिर में आप जला सकते हैं, सिर्फ हनुमान जी के मंदिर में भी जला सकते हैं। अगर हनुमान जी का मंदिर भी पास में ना हो तो एक छोटा सा काम करें, अपने घर में जब दिया बाती करेंगे तब लौंग और कपूर और बड़ी या छोटी इलायची जो भी आपके पास है उसके तीन दाने ले लीजिएगा और एक साथ जलाकर पूरे घर में दिखाइए। इसकी जो खुशबू है आपके घर के नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त करेगी और आपके जीवन में खुशियों को लौटा देगी। आप अगर पास के मंदिर में भी जाते हैं तो भी घर में ये प्रयोग कर सकते हैं। जो आरती आपने की पूरे घर में दिखाया वो ठंडा हो जाए तो उसको थोड़े से पानी में मिलाकर अपने घर के मुख्य दरवाजे पर हल्का सा उंगलियों के सहारे छींटा डालें, बाकी के किसी पौधे में डाल दें। रात के रात में जब आप सोने जाएंगे उसके पहले एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। एक तो हनुमान जी को प्रणाम तो करेंगे ही, भगवान श्री राम को याद करके, और फिर आप संभव हो तो आज के दिन रात में सोने के पहले दो लौंग लेकर अपने हाथ अपने पूरे घर में घूम लें, फिर घर से बाहर निकलकर उत्तर दिशा में फेंक दें, बिना पीछे मुड़े घर आ जाएं, मुश्किल दूर हो।